मैं अपने अस्तित्व से तुम्हें मिलवाऊंगी, मैं अपने अस्तित्व से तुम्हें मिलवाऊंगी, अपनी शक्ति का हर रूप तुम्हें दिखाऊंगी। तुमने कभी बेसहारा, बेबस, बोझ का नाम मुझे दिया। तुमने कभी बेसहारा, बेबस, बोझ का नाम मुझे दिया, कभी कोख में ही मार मुझे दिया, पर मैं अपने जीने के अधिकार से वंचित ना रह पाऊंगी। मैं अपने अस्तित्व से तुम्हें मिलवाऊंगी। शिव की शक्ति हूँ मैं, शिव की शक्ति हूँ मैं, इस संसार की माँ रूपी भक्ति हूँ मैं। शिव की शक्ति हूँ मैं, इस संसार की माँ रूपी भक्ति हूँ मैं। जीवन को जनने का अधिकार मुझे मिला है, जीवन को जनने का अधिकार मुझे मिला है। संसार का सबसे कठिन प्रभार मुझे मिला है, पर मैं हंसते हंसते तुम्हें जीवन में लाऊंगी, मैं अपने अस्तित्व से तुम्हें मिलवाऊंगी। आज चांद पर भी मैं पहुंच गई हूँ, आज चांद पर भी मैं पहुंच गई हूँ, पर तुम आगे ना आने दोगे ये समझ गई हूँ। कभी निर्भया, कभी निर्भया प्रियंका बनाकर संहारा है तुमने मुझे, कभी निर्भया प्रियंका बनाकर संहारा है तुमने मुझे, कभी घर की चार दीवारी में मारा है तुमने मुझे, पर मैं अपनी गरिमा, अपने स्वाभिमान को बचाऊंगी। मैं अपने अस्तित्व से तुम्हें मिलवाऊंगी, अपनी शक्ति का हर रूप तुम्हें दिखाऊंगी।
नमस्कार व्यूअर्स, मेरा नाम Dr Himja Mengi है। पेशे से मैं Dentist हूँ, बट लिखना और गाना दोनों ही मुझे अच्छा लगता है। लिखती मैं सोशल कॉजेज़ पे हूँ, जो मैं देखती हूँ, जिन पे हमें सोचना चाहिए, जो जो मैं जो हम जानते तो हैं पर कहीं ना कहीं उसे मानना भूल चुके हैं, तो उन चीज़ों पे मैं लिखती हूँ ताकि लोगों तक मैं वो चीज़ें पहुँचा सकूँ। और जहाँ तक मेरे गाने का सवाल है तो मैं इसलिए गाती हूँ क्योंकि मैं अपनी मदर टंग डोगरी, जो कि मेरी मदर टंग है, उसमें गाना मुझे अच्छा लगता है, तो उसको प्रमोट करती हूँ गाने के माध्यम से ताकि लोग उसे ज़्यादा से ज़्यादा सुनें। अ, सिर्फ जम्मू में ही नहीं, ऑल ओवर इंडिया में वो प्रमोट हो, वर्ल्ड में वो प्रमोट हो, और बहुत सारे लोग इसके लिए जुड़े भी हैं। तो मैं सोचती हूँ मैं भी छोटी सी उसमें एक मेरी भी एक कंट्रीब्यूशन हो कि मेरी मदर टंग जो है वो लोगों तक पहुँचे और एक अच्छे तरीके से पहुँचे।
निकड़े फंगड़ू उच्ची उड़ान, जाइए थमना किया शमान, चाननिया गले किया लानिया, निक्कड़े फंगड़ू उच्चे उड़ान, जाइयै थम्मना कि'यां शमान, चाननियां गले कि'यां लानियां। सस्सू ननानू दे झूठे बयान, निंदी मुंदी करी सुने जान, झूठियां रमजां कि'यां सैनियां। निक्कड़े फंगड़ू उच्चे उड़ान। अपने देसै दी मारी डोआरियां, अपने देसै दी मारी डोआरियां, बिछड़ी आइयां धियां कुआरियां, बिछड़ी आइयां धियां कुआरियां। इत्थे नीले तरे खु'ल्ले मदान, बूह्टे कन्नै नेईं जान पछान, ठंडियां ब्हावां कि'यां लैनियां। निक्कड़े फंगड़ू उच्चे उड़ान। कुत्थै गे मेरे बाग ते बूह्टे, कुत्थै गे मेरे बाग ते बूह्टे, लम्मियां पींह्गां उच्चड़े झूटे, लम्मियां पींह्गां उच्चड़े झूटे, बंजै दी सोटी दा तीर कमान, डूंह्गियां धारां ते खु'ल्ले मदान, बफलियां गैले कि'यां गैनियां। निक्कड़े फंगड़ू उच्ची उड़ान, जाइयै थम्मना कि'यां शमान, चाननियां गले कि'यां लानियां। निक्कड़े फंगड़ू उच्ची उड़ान।
देखिए, मैं मैरिड हूँ और अब मैं जेंडर बायस नहीं होंगी, पर फिर भी कहना चाहती हूँ कि फ़ीमेल हूँ। और फ़ीमेल्स को आ, क्या मतलब वैसे तो हर प्रोफेशन प्रोफेशन में हर एक को एक फ़ैमिली का सपोर्ट होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप अपनी फ़ैमिली के बिना कुछ नहीं कर सकते। तो लेकिन मुझे बाय गॉड्स ग्रेस मेरी पूरी फैमिली का, मेरे मेरे पेरेंट्स का सपोर्ट तो था ही, बट मेरे इन लॉज का सपोर्ट भी है और मेरे हस्बैंड का सपोर्ट भी है। वो पूरा मुझे सपोर्ट करते हैं, तभी शायद मैं कुछ कर पा रही हूँ। अगर उनका सपोर्ट ना हो तो मैं कुछ नहीं कर सकती, इसलिए उनका सपोर्ट तो पूरा है मुझे।
और जहाँ तक आप कहते हो कि मेरी पोइट्री का सवाल है जो मैं लिखती हूँ, मैं डोगरी संस्था में हमारे प्रोग्राम्स होते हैं, वहाँ पे हम आ, हिंदी में भी आ, या किसी और लैंग्वेज में भी, उर्दू में, हिंदी में अगर लोग लिखते हैं तो वो भी वहाँ पे दिखाया जाता है, मतलब वो भी वहाँ पे, मतलब आप आप वहाँ पे परफॉर्म कर सकते हैं। तो वहाँ जब मैं जाती हूँ तो बहुत पसंद आती हैं लोगों को, क्योंकि बेसिकली जो जिन कॉजेज़ पे मैं लिखती हूँ वो कहीं ना कहीं हमारी डे टू डे लाइफ से जुड़े होते हैं। जैसे चाहे वो फीमेल फीटिसाइड हो, चाहे वो गर्ल चाइल्ड को की प्रोटेक्शन हो, चाहे वो हमारे कम्युनल हार्मनी हो, तो इस तरह की चीज़ें जो मैं लिखती हूँ तो वो लोग उसको कोरिलेट करते हैं अपनी डे टू डे लाइफ के साथ, तो उनको पसंद आता है। तो मुझे भी मोटिवेशन मिलती है, अगर लोगों को पसंद आता है तो मैं भी मोटिवेट होती हूँ और मुझे और लिखने का जज्बा जो है मुझ में आता है। और मैं आपको बता दूं कि मैं पोइट्री के साथ साथ स्टोरीज़ भी लिखती हूँ, और वो भी मेरी रहती तो सोशल <laughs> कॉजेज़ पे ही हैं, बट ये है कि लिखने का अब एक एक लिखने का मैंने उठा लिया है बीड़ा, तो अब कुछ ना कुछ तो लिखूँ।
मैं अपने अस्तित्व से तुम्हें मिलवाऊंगी, मैं अपने अस्तित्व से तुम्हें मिलवाऊंगी, अपनी शक्ति का हर रूप तुम्हें दिखाऊंगी। तुमने कभी बेसहारा, बेबस, बोझ का नाम मुझे दिया, तुमने कभी बेसहारा, बेबस, बोझ का नाम मुझे दिया, कभी कोख में ही मार मुझे दिया, पर मैं अपने जीने के अधिकार से वंचित ना रह पाऊंगी, मैं अपने अस्तित्व से तुम्हें मिलवाऊंगी। शिव की शक्ति हूँ मैं, शिव की शक्ति हूँ मैं, इस संसार की माँ रूपी भक्ति हूँ मैं। शिव की शक्ति हूँ मैं, इस संसार की माँ रूपी भक्ति हूँ मैं। जीवन को जनने का अधिकार मुझे मिला है, जीवन को जनने का अधिकार मुझे मिला है। संसार का सबसे कठिन प्रभार मुझे मिला है, पर मैं हंसते हंसते तुम्हें जीवन में लाऊंगी, मैं अपने अस्तित्व से तुम्हें मिलवाऊंगी। आज चांद पर भी मैं पहुंच गई हूँ, आज चांद पर भी मैं पहुंच गई हूँ, पर तुम आगे ना आने दोगे ये समझ गई हूँ। कभी निर्भया, कभी निर्भया प्रियंका बनाकर संहारा है तुमने मुझे, कभी निर्भया प्रियंका बनाकर संहारा है तुमने मुझे, कभी घर की चार दीवारी में मारा है तुमने मुझे, पर मैं अपनी गरिमा, अपने स्वाभिमान को बचाऊंगी, मैं अपने अस्तित्व से तुम्हें मिलवाऊंगी, अपनी शक्ति का हर रूप तुम्हें दिखाऊंगी।
अब ना होगा मुझ पर कोई अत्याचार, अब ना होगा मुझ पर कोई अत्याचार, अब ना चलेगा तुम्हारा कोई वार। क्योंकि मैं सहनशीलता ममता का उदाहरण भी हूँ, क्योंकि मैं सहनशीलता ममता का उदाहरण भी हूँ और अपनी रक्षा में खड़ी चंडी सी प्रहारक भी हूँ। मैं निर्बल नहीं, मैं निर्बल नहीं ये दिखलाऊंगी, मैं अपने अस्तित्व से तुम्हें मिलवाऊंगी, अपनी शक्ति का हर रूप तुम्हें दिखाऊंगी। पुत्र ना होने पर, पुत्र ना होने पर कुल का अंत मानने वालों, पुत्र ना होने पर कुल का अंत मानने वालों, स्त्री दो कुलों का आधार है ना जानने वालों, स्त्री दो कुलों का आधार है ना जानने वालों, कब ये धारणा छोड़ोगे तुम, कब ये धारणा छोड़ोगे तुम, कब जीवन को नई दिशा में मोड़ोगे तुम। पर मैं, पर मैं माँ पिता को अग्नि देने का अधिकार भी पाऊंगी, मैं माँ पिता को अग्नि देने का अधिकार भी पाऊंगी, मैं अपने अस्तित्व से तुम्हें मिलवाऊंगी, अपनी शक्ति का हर रूप तुम्हें दिखाऊंगी।
बिल्कुल मैं डोगरी में गाती हूँ, इसीलिए गाती हूँ कि डोगरी प्रमोट हो, not even in our state, सिर्फ हमारी स्टेट में ही नहीं, ये बाहर भी ऑल ओवर इंडिया में प्रमोट हो, क्योंकि हम सारी भाषाओं के बारे में अगर हम कहीं बाहर जाते हैं तो सारी भाषाओं के बारे में हमें पता है, पंजाबी पता है, गुजराती पता है, मराठी पता है, क्योंकि वो बोलते हैं, गाते हैं, वो अपनी फोक को बहुत प्रमोट करते हैं। तो मुझे लगता है एक भाषा को प्रमोट करने के लिए उसका फोक जो है वो एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो अगर हम फोक सॉन्ग्स गाएं तो मुझे लगता है उसको लोगों को सुनने में अच्छा लगेगा और वो अपने आप उसकी प्रमोशन होती जाएगी, चाहे वो इंटरनेशनली हो या नेशनली।
इस्सै ग्राएं देआ लंबड़ा होई ना छोरुआं जो, होई ना छोरुआं जो ले समझाई के बत्ता जंदे, के बत्ता जंदे सिटी मार दे। इस्सै ग्राएं देआ लंबड़ा होई ना छोरुआं जो, होई ना छोरुआं जो ले समझाई के बत्ता जंदे, के बत्ता जंदे सिटी मार दे। पानियै जो जाना असें आन न कड़ोलू, पानियै जो जाना असें आन न कड़ोलू, तू यो दस कियां लंघना हो लंबड़ा, तू यो दस कियां लंघना। इस्सै ग्राएं देआ लंबड़ा, इस्सै ग्राएं देआ लंबड़ा होई ना छोरुआं जो, होई ना छोरुआं जो ले समझाई के बत्ता जंदे, के बत्ता जंदे सिटी मार दे।
बाई जो जाना हसे आनना गड़वा, बाई जो जाना हसे आनना गड़वा, कियां करी नालू टपना हो लंबड़ा, कियां करी नालू टपना, हिस्से गराएं दिया लंबड़ा। डंगरे चारन से खेतरे जो जाना, डंगरे चारन से खेतरे जो जाना, लुकी छिपी कितने ते आड़े चलना हो लंबड़ा, लुकी छिपी कितने ते आड़े चलना, हिस्से गराएं दिया लंबड़ा, हिस्से गराएं दिया लंबड़ा। होई ना छोरुआ जो, होई ना छोरुआ जो ले समझाई, के बत्ता जंदे, के बत्ता जंदे सिटी मार दे, हिस्से गराएं दिया लंबड़ा।
वैसे तो बहुत सारे कॉजेज़ पहले भी बता चुकी हूँ, बहुत सारे कॉजेज़ पे लिखा है मैंने, फ़ौजियों पे लिखा है, फीमेल फीटिसाइड पे लिखा है, विमेन के डिफरेंट डिफरेंट कैरेक्टर्स पे लिखा है, और बेटी के जन्म पे जो खुशी होती है उस पे भी लिखा है। बट सबसे करीब मेरी एक कविता है जिसका नाम है, जिसका शीर्षक है मेरा अस्तित्व। मेरा अस्तित्व जो है वो एक, एक ऐसी औरत के इर्द गिर्द घूमती है जो कि जो कि कुछ करना चाहती है, जिसके ऊपर बहुत सारे आ, समाज के जो प्रेशर्स हैं वो हैं, पर फिर भी वो हार नहीं मानना चाहती, फिर भी वो आगे बढ़ना चाहती है, फिर भी वो हर वो काम करना चाहती है जो वो जो वो कर सकती है, जिसके लिए उसको दबाया जाता है या उसको डीमोरलाइज़ किया जाता है, लेकिन वो ये काम फिर भी करना चाहती है। तो मुझे लगता है कि जो एक औरत की इनर स्ट्रेंथ है, जो एक उसकी इनर स्ट्रेंथ है, वो इस कविता में थोड़ी सी निखर के आई है। और जहाँ मैंने, जहाँ भी ये कविता मैंने बोली है तो लोगों को बहुत पसंद आई है। तो वो वैसे भी मेरे दिल के बहुत, वो कविता मेरे दिल के बहुत करीब है।